गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट फोर वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट फोर वीडियो में क्वेश्चन नंबर सेवन पे है और एक्सरसाइज है आपका वन पॉइंट वन। सेवन का थर्ड नंबर तक हमने पिछले वीडियो में देख लिया था, आज हम लोग चार नंबर से शुरू करने वाले हैं। इसमें इसमें आपको क्या करना था जी, तो निर्धारित कीजिए कि क्या निम्नलिखित संबंधों में से प्रत्येक स्वतुल्य, सममित तथा संक्रामक है। यानी क्या आपको चेक करना है रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव के लिए है या नहीं है। तो चार नंबर में कह रहा है कि समुच्चय ए बराबर एक से लेकर दस तक इसमें एलिमेंट है, में आर बराबर दिया है ऑर्डर पेयर एक्स वाई के फॉर्म में है, जहां कह रहा है two x minus y equal to ten से परिभाषित संबंध आर है ये। ठीक है, यहाँ पे एक संबंध दर्शा रहा है, एक रिलेशन दिखा रहा है। कैसे, तो एक्स वाई ऑर्डर पेयर के फॉर्म में है, जहाँ two x minus y equal to ten है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे आपको एक्स वाई दोनों वैल्यू किससे बिलोंग करना चाहिए, ए से, मतलब इसी के होने चाहिए। और एक रिलेशन यहाँ पे दिखा रहा है टू एक्स माइनस वाई बराबर में टेन। तो एक काम करते हैं, इसको इधर ले जाते हैं, इसको इधर लाते हैं, इसको इधर ले जाते हैं, इसको इधर ले जाते हैं। तो टू एक्स माइनस का टेन बराबर में वाई। ठीक है, अगर हम लोग अब x के वैल्यू की बात करें, अगर x की जगह वन लेते हैं तो ये माइनस में आ जाएगा, जो कि सेटिस्फाई नहीं करेगा। Two three four five six पे आएंगे, फाइव लेंगे तो फाइव टू फाइव जा टेन, टेन में से टेन गया जीरो आ जाएगा, तो ये भी नहीं ले सकते हैं क्योंकि y भी तो इसमें बिलोंग करना चाहिए ना। तो x और y दोनों इसमें बिलोंग करना चाहिए, ऐसे वैल्यूज को लेना होगा। तो सीधे शुरू करेंगे x बराबर सिक्स, x बराबर सिक्स होगा तो y बराबर हो जाएगा टू इंटू सिक्स, x की जगह सिक्स रख देंगे और माइनस टेन, यानी कि हो जाएगा छः दूना बारह, बारह में से दस गया दो। फिर x बराबर सेवन, x बराबर सेवन लेंगे तो y बराबर हो जाएगा two into seven minus ten, सात दूना चौदह में से दस गया कितना आ जाएगा जी, तो चार। ठीक है, x बराबर एट, तो यहाँ पे आपका y बराबर हो जाएगा two into eight minus ten, तो आठ दूना सोलह, सोलह में से दस गया आपका कितना आ जाएगा छः। चलिए x बराबर नाइन, तो y बराबर आ जाएगा two into nine minus ten, तो देखिए नौ दूना अठारह, अठारह में से दस गया आपका आठ आ जाएगा। अच्छा, फिर x बराबर हम लोग लेते हैं दस, x बराबर दस, दैट मीन्स y बराबर यहाँ से आपका आ जाएगा दो गुना दस माइनस दस, दस दूना बीस, बीस में से दस गया दस। तो ये सारे वैल्यूज आप सेट ए में बिलोंग कर रहे हैं, यानी कि यहाँ से आपका ये रिलेशन आ गया। रिलेशन किस तरह से हो गया, तो relation six two six two seven four order pair ऐसे ना लिखेंगे जी, eight six eight six nine eight ten ten, ये आपके ऑर्डर पेयर इस तरह से आ गए। तो यह आपका एक रिलेशन हो गया। अब ये रिलेशन चेक करना है कि रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव है कि नहीं। तो पहले लिखते हैं for रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करते हैं। तो रिफ्लेक्सिव के लिए इसमें one one two two three three four four five five six six ये सब होना चाहिए था ना, इसमें तो कुछ भी नहीं है। One comma one not belongs to R, therefore R is not reflexive. R reflexive नहीं है, स्वतुल्य नहीं है। दूसरा हम लोग चलते हैं सममित के लिए, यानी कि for symmetric, for symmetric, for symmetric. तो सिमेट्रिक की बात करेंगे तो इसमें अगर सिक्स टू बिलोंग कर रहा है आर से, तो आपका टू सिक्स भी तो बिलोंग करना चाहिए था, जो कि पॉसिबल है ही नहीं, इसमें तो है ही नहीं। Therefore R is not symmetric, ठीक है, आर इज नॉट सिमेट्रिक, ये सिमेट्रिक नहीं है। तीसरा बच गया, उसको भी देख लेते हैं। For transitive, for transitive, transitive, transitive के लिए देखिए बहुत ही सिंपल सा है। देखो ना, इसी में देखो, यहाँ पे देखो आप नाइन एट है, एट सिक्स है, तो नाइन सिक्स भी होना चाहिए, जो कि यहाँ पे नहीं है। देख रहे हैं ना, nine eight belongs to R है ना, फिर एंड एट सिक्स भी बिलोंग कर रहा है आर से, लेकिन यहाँ नाइन और सिक्स है, इसमें नहीं है। Therefore R is not transitive, R is not transitive. तो बहुत ही सिंपल है ये चैप्टर, जितना आसानी से समझिएगा उतना ही बेहतर रहेगा। चलिए सेवन।